माँ एक ऐसा शब्द जो औरत को संपूर्ण और पूर्ण बनाता है। बोलते हैं ना कि इसके बिना एक औरत अधूरी होती है। Hello everyone, welcome back to Aryan's mom और उम्मीद करती हूँ कि आप सब हैप्पी एंड हेल्दी होंगे। और आज का जो टॉपिक है ना, वो बहुत ज़्यादा मेरे दिल के करीब है ये टॉपिक। और फ़िलहाल मेरी एक फ्रेंड है जो दिल्ली में, वो इस सिचुएशन से जूझ रही है और इस सिचुएशन की वजह से उसके दिमाग पे असर हो गया है। तो मतलब मैं भी जब से सुनी हूँ तब से मुझे बहुत ज़्यादा इस चीज़ के लिए फ़ील हो रहा है कि भगवान ऐसा दिन किसी को ना दिखाए। बहुत मुश्किल होता है हर महीने अपने आप को टूटते हुए देखना और फिर हिम्मत करके एक उम्मीद बांधना। तो ये सिचुएशन है कि आ, मेरे साथ ये हो चुका है तो मैं उस चीज़ को समझ सकती हूँ, जिसके साथ हुआ है वो उस चीज़ को, दर्द को समझ सकता है। तो मैं ये वीडियो बनाने का मेन मकसद मेरा ये है कि जो बहन, जो फ्रेंड मेरी इस सिचुएशन से जूझ रही है, जिनके बेबी नहीं हो पा रहे हैं, उनके साथ मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँ। ऐसा होता है ना कि जब हम कुछ पॉजिटिव बातें सुनते हैं किसी के बारे में तो हमारे मन में उम्मीद जागती है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ औरतें ही परेशान होती हैं, जो आदमी लोग होते हैं, जो हस्बैंड होते हैं ना, वो भी होते हैं, बट वो किसी से कहते नहीं हैं, वो उस चीज़ को शेयर नहीं करते हैं, वो बहुत ही अंदर से हिम्मत रखते हैं और सपोर्ट भी करते हैं। बहुत लोग ऐसे हैं, बहुत ऐसे जेंट्स हैं जो सपोर्ट नहीं करते हैं, बट मेरे ख्याल से एट्टी परसेंट लोग सपोर्ट करते ही करते हैं, क्योंकि इसमें किसी भी औरत की गलती नहीं होती है कि वो माँ नहीं बन पा रही है। आप सोचिए कि उस औरत पे क्या गुजरता है जब हर महीने उसका उम्मीद टूटता है। डॉक्टर के पास जाना, ऐसे ऐसे मेडिसिन होते हैं जो कि हार्मोन्स चेंज करते हैं, तो उसका असर हमारे मन पे होता है। आ, मैं ये सामने से वीडियो नहीं बना पाऊँगी, इसलिए मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ ताकि मैं अपने फीलिंग को सामने रख सकूँ। मेरी शादी के आठ साल के बाद मुझे पहली बार कंसीव हुआ था, ट्रीटमेंट के बाद ही काफ़ी मेडिसिन ली उसके बाद, बट तीन महीने के बाद वो भी अबॉर्ट हो गया, मतलब एबॉर्शन हो गया मेरा। सॉरी, थोड़ा सा आवाज़ आ रहा होगा बाइक का, तो वो भी हो गया। आपको मैं जब मैं डॉक्टर के पास गई अल्ट्रासाउंड के लिए, जबकि मुझे कुछ प्रॉब्लम नहीं था, और टाइम पे चेकअप जो होता है ना, रूटीन चेकअप के लिए, तो डॉक्टर ने बोला कि बच्चे का धड़कन बहुत मतलब कम शो कर रहा है, कम दिखाई दे रहा है, जैसे वीक लग रहा है। तो उस समय क्योंकि एक तो आठ साल पे हुआ था कंसीव मुझे, तो आप आपको मैं क्या बताऊं कि उस समय मतलब हिम्मत टूट गया इंसान का।
सॉरी। तो बहुत अंदर से मैं टूट गई, बट मेरे हस्बैंड ने मुझे सहारा दिया, बहुत समझाया मुझे। फिर हम तीन चार डॉक्टर के पास गए, तीन चार हॉस्पिटल में गए, वहाँ पर भी हमने अल्ट्रासाउंड कराया। तो डॉक्टर ने यही जवाब दिया कि मतलब मुश्किल है, आप चाहो तो आप मेडिसिन हम दे सकते हैं, बट हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं है, एट्टी परसेंट ना है, ट्वेंटी परसेंट हाँ हो सकता है। तो वो जो ट्वेंटी परसेंट है ना, उसको हम सोच रहे थे कि वो हंड्रेड परसेंट हो जाए, इसकी उम्मीद में हम किस किस डॉक्टर जहाँ जहाँ मतलब एक दिन में जहाँ जहाँ हो सके पॉसिबल हम लोग गए। बट लास्ट में फिर हमें आर्मी हॉस्पिटल में जाना पड़ा, क्योंकि हम बोले कि वहाँ जाएंगे ज़्यादा अच्छा है, एक बार हम वहाँ के डॉक्टर से यहाँ करते हैं। बट वहाँ पे गए तो पता चला कि डॉक्टर ने मुझे एडमिट कर लिया कि बच्चे की धड़कन ही रुक गई। वो सिचुएशन काफ़ी कठिन था, बट मेरे हस्बैंड मुझे समझाते रहे, बोले कि हिम्मत रखो, जो भगवान सोच के रखे हैं ना वो हमारे लिए अच्छा ही होगा। फिर बोलते हैं ना कि भगवान जब तकलीफ़ देते हैं ना तो हिम्मत वो खुद ही देने लगते हैं। फिर वहाँ पे गई तो मुझे इतनी सारी औरतें मिली, ऐसी ऐसी औरतें मिली, उनकी बातें सुनी तो पता नहीं क्यों मुझे अंदर से थोड़ा सा हिम्मत, उम्मीद मतलब रहा कि चलो कोई बात नहीं, इस बार नहीं अगली बार भगवान शायद सुनेंगे। और फिर वो मेरा एबॉर्शन हो गया। उसके बाद ट्रीटमेंट लेती रही, लेती रही और मतलब मेरे हस्बैंड मुझे बार बार बोलते थे कि तुम कुछ करो, खुद को बिजी रखो, अगर तुम सिर्फ ऐसे ही रहोगी, यही टेंशन तुम्हारे तुम्हारा हर हमेशा रहेगा मन में, तो बहुत मुश्किल हो जाएगा खुद को संभालना और टाइम निकालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। मतलब बहुत समझाते थे मुझे। मैं जब डॉक्टर के पास जाती थी तो मुझे ऐसी ऐसी औरतें मिलती थी जो ट्रीटमेंट के लिए आई हैं, उनकी बातें मैं जब सुनती थी कि मतलब उनको ससुराल से सपोर्ट नहीं है, आ, कभी सास आ, है तो वो नहीं कि जो दूसरी शादी कर लो, या फिर कोई कोई हस्बैंड की तरफ से भी सपोर्ट नहीं है। आप विश्वास नहीं करेंगे, कुछ लोगों के तो मायके से भी सपोर्ट नहीं था। मायके में भी आ, मतलब कुछ बताते थे कि मतलब वो हमें शुभ और अशुभ की नज़र से भी देखते हैं। जब मतलब ससुराल में तो होता ही है, बहुत जगह होता है, या फिर आप कहीं आस पड़ोस में भी मानते हैं अगर बेबी नहीं हो रहा है तो आपको वो थोड़ी कुछ अलग नज़र से देखते हैं कि आ, क्या बोले, अब अपनी अपनी सोच, हर, हर इंसान की सोच एक जैसे नहीं होती है। बट जब मायके में सुनते हैं ना कि मायके में भी आपको शुभ अशुभ की नज़र से देखते हैं, वो डायरेक्ट नहीं बोलते, इनडायरेक्ट कुछ ना कुछ आपको फील हो जाता है, तो बहुत कठिन होता है एक औरत के लिए इस सिचुएशन से निकलना।
बट चलो भगवान हिम्मत देते हैं और सबसे बड़ा सपोर्ट होता है हस्बैंड का सपोर्ट। और हस्बैंड का सपोर्ट हो ना तो आप किसी भी परेशानी से निकल सकते हैं। भगवान की कृपा से मुझे हस्बैंड का सपोर्ट हमेशा रहा है। और एक बात आप जानते हैं ना कि जब हस्बैंड सपोर्ट करता है ना तो ये बात तो सबको नहीं अच्छा लगता है। बहुत लोग ऐसे होते हैं। एक घर एक घर की कहानी नहीं है, ये घर घर की कहानी है कि अगर बेटा अच्छा है, बेटा माँ बाप का सेवा कर रहा है तो वो श्रवण कुमार, भाई बहनों का ध्यान रख रहा है तो बहुत ही अच्छा भाई है वो, परिवार का ध्यान रख रहा है तो परिवार चलाने वाला है, बहुत संस्कारी है। बट अगर बीवी का सुन रहा है, बीवी को समझा रहा है, बीवी को संभाल रहा है इस सिचुएशन में, तो लोग पता नहीं क्या क्या बोलते हैं। औरतें जब बताती थी ना तब मैं सुनती तो मुझे बड़ा आश्चर्य होता था कि यार कमाल की, मतलब बोलते हैं ना औरतें औरत की दुश्मन होती है, वही हाल है फिर तो। अगर हस्बैंड ने दूसरी शादी के लिए मना कर दिया तो ये जोरू का गुलाम और पता नहीं जाने क्या क्या वर्ड यूज करते हैं लोग। अगर दामाद बे, बेटी के लिए कुछ कर रहा है तो दामाद तो बहुत अच्छा है, बट वही आदमी अगर आ, बेटा है और वो अपनी बीवी के लिए कर रहा है तो वो बहू के लिए बहुत कुछ करता है, तो ये चीज़ अच्छा नहीं लग रहा है। यार ऐसा कैसे आप सोच सकते हैं? लेकिन है दुनिया में, मुझे औरतें बहुत मिलती थी और वो बताती थी तो मुझे मतलब ये लगता था, बट भगवान की दया से कम से कम आ, मेरे ससुराल में ये प्रॉब्लम नहीं थी। ऐसा नहीं है कि मैं वीडियो बना रही हूँ तो वो लोग देखेंगे तो ऐसा सोचेंगे कि हाँ उनको खुश रखना है, मुझे किसी को खुश रखने की ज़रूरत नहीं है, जो बात है वो है। खुद मेरी सासू माँ बोलती थी, क्योंकि मेरी ननद को भी आठ साल पे हुआ था बेबी, तो मुझे बार बार बोलती थी कि उसको भी लेट हुआ है। बहुत लोगों का एग्जाम्पल बताती थी, जैसे मेरी मामी सास है उनको भी लेट हुआ था, या गांव में मतलब अगल बगल में भी बहुत लोग ऐसे हैं जिनको लेट हुआ था, तो मुझे वो बताती थी कि हो जाएगा, टेंशन नहीं लेना, परेशान नहीं होना है, होगा ना। तो एक हिम्मत मिलता है ना, आप चाहे कितनी भी बड़ी परेशानी में हो, बट आपको हिम्मत सपोर्ट मिलता है ना, तो वो परेशानी कम हो जाती है। वो आ, बोलते हैं ना कि वो दुखों का पहाड़ जो होता है ना, वो छोटा लगने लगता है, ऐसा लगता है कि आप इस सिचुएशन से निकल सकते हैं। तो ये जो सपोर्ट है ना, वो वो सभी परिवार वाले क्यों नहीं कर सकते हैं? आप क्यों नहीं सोचते हैं कि वो कल आपकी बेटी के साथ, आपकी बहन के साथ, किसी के साथ भी कुछ भी हो सकता है। लेकिन नहीं, वो नहीं समझना है। जब औरतें बताती थी कि मेरे घर में ऐसे होता है, मतलब मेडिसिन लो, ये लो, थोड़ा सा हमें रेस्ट भी नहीं मिल पाता है, क्योंकि जब हम मेडिसिन लेते हैं ना तो मेडिसिन इतना हार्ड होता है, इतने मतलब उसका हार्मोन्स चेंज करने वाला होता है कि बहुत मुश्किल हो जाता है। किसी किसी दिन आपको चलने में भी, उठने बैठने में भी प्रॉब्लम होती, इतना होता है। अभी भी मेरी बहुत सारी जान पहचान के जो ट्रीटमेंट के लिए आती थी, बट उनका अभी तक कंसीव नहीं हुआ है। वो मैसेज करती हैं, फ़ोन करती हैं, मैं भी पूछते रहती हूँ कैसी हो क्या है, बट।
अभी नहीं है, बस भगवान करे जल्दी उनका भी हो जाए। और मेरे हस्बैंड मुझे बोलते थे कि कुछ ना कुछ करो ताकि बिज़ी रहो तो मैं खुद को बिज़ी रखती थी। मतलब समझ जाओ कि आठ नौ साल तो मैंने सिर्फ़ टेंशन टेंशन में निकाल दिया। फिर मैं हस्बैंड के कहने से खुद को बिज़ी रखने की कोशिश करने लगी। फिर मैं बच्चों को ट्यूशन देने लगी और बच्चे आते थे और भगवान की दया से मेरे साथ कभी ऐसा नहीं हुआ कि लोगों ने मेरे प्रति मन में अलग भावना रखा कि हाँ इसके बच्चे नहीं हैं तो हम अपने बच्चे इसके पास नहीं भेजेंगे। और देखिए, ये भी मेरे दो दो बैच दो बैच के बच्चे इतने सारे होते थे। इतने इतने बच्चों को मैं ये दो बैच के बच्चे हैं मेरे। और मैं उनको पढ़ाती थी, उनके साथ पार्टी करती थी, कभी मैं कुछ बना के खिलाती थी, कभी उनके घर वाले मतलब सब कुछ ना कुछ भेजते थे और हमारा पार्टी हो जाता था। तो खुद को आ, बोलते हैं ना कि खुद को बिज़ी रखने से क्या होता है ना कि थोड़ा सा कठिन समय भी निकल जाता है। मैं एक एग्जांपल देती हूँ आपको कि जैसे होता है ना, हम कहीं सफ़र पे जा रहे हैं, ट्रेन में बैठे हैं, फ़्लाइट में बैठे हैं, कहीं भी बैठे हैं तो हम क्या करते हैं, टाइम पास करने के लिए फ़ोन निकाल के फ़ोन चलाना शुरू करते हैं। तो भाई दूरी तो उतनी लगता है, टाइम उतनी लगता है, बट अपना जो माइंड होता है ना वो कहीं और डाइवर्ट हो जाता है, हम कुछ और देखने लगते हैं, तो हमारा जो सफ़र होता है ना वो आसानी से कट जाता है। तो ये एग्ज़ाम्पल मेरे हस्बैंड मुझे देते थे। वो बोलते थे कि देखो ये पतीला गर्म है, अगर तुम कपड़े के हाथ से इसको पकड़ोगी तो तुम्हारा हाथ नहीं जलेगा। तो इसका मतलब ये नहीं है कि पतीला ठंडा हो जाएगा, ये है कि तुम आ, तुम सब मतलब जो पतीला बस तुम्हारा हाथ नहीं जलेगा। ये एग्ज़ाम्पल बहुत कुछ एग्ज़ाम्पल देते थे, बहुत सपोर्ट करते थे और अभी भी करते हैं। मैं सबसे रिक्वेस्ट करती हूँ जितने भी भैया लोग मेरा वीडियो देख रहे हैं, प्लीज़ जिनकी वाइफ के साथ प्रॉब्लम है ना, सपोर्ट चाहिए आपका सपोर्ट काफ़ी फ़र्क पड़ता है, लाइफ चेंज हो जाता है आपके सपोर्ट से हमें। उन फैमिली वालों से भी जितने भी फैमिली मेम्बर हैं ना, उनसे भी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सपोर्ट कीजिए, कोई भी हो, चाहे ससुराल हो चाहे मायका हो। आप समझ सकते हैं कि समझना मुश्किल होगा उस सिचुएशन को कि जो औरत को औरत झेल रही है, उस सिचुएशन से गुजर रही है, बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। फिर मैं आपको खुद को बिजी रखने लगी, हर चीज़ में पार्टिसिपेट करना, आ, हमारे यूनिट में प्रोग्राम होते रहता, हर चीज़ में पार्टिसिपेट करना, कोई भी प्रोग्राम होता तो आ, इतना लोग मतलब जान गए थे कि खुद ब खुद मेरा नाम दे देते थे हर चीज़ में। तो मैं बच्चों को पढ़ाने लग पढ़ाती थी और हर हर प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करना और कुछ किसी भी चीज़ में बढ़ चढ़ के आगे रखना, ताकि इतना करती थी ना कि मैं इस चीज़ को याद ही नहीं कर पाती थी। बट ये हमेशा रहता था कि ट्रीटमेंट को मैंने छोड़ा नहीं कभी भी, ना मैं कभी उम्मीद छोड़ी। बोलते हैं ना उम्मीद पे दुनिया कायम है, तो हमें अपने मन में उम्मीद का दिया जलाए रखी, उम्मीद रखी, हिम्मत रखी और ये मतलब था कि हाँ भगवान आज नहीं तो कल भगवान पक्का सुनेंगे, और ऐसा नहीं है सबका सुनेंगे। जितने भी मेरी बहनें और मेरी फ्रेंड परेशान है ना, वो उन सबसे बोलूँगी मैं कि प्लीज़ आप अंदर से हिम्मत रखना, अपने हिम्मत बोलते हैं ना मन का हारे हार है, मन जिस दिन हार जाता है ना उस दिन हम भी हार जाते हैं। और प्लीज़ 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 सभी फैमिली मेम्बर्स से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ सपोर्ट कीजिए। उस अभी सपोर्ट का बहुत ज़्यादा ज़रूरत होता है, क्योंकि इतने ट्रीटमेंट के बाद ना अभी बता रही थी ना मैं आपको कि मेरी एक फ्रेंड है जो दिल्ली में है, तो उसके दिमाग पे थोड़ा सा असर हो गया है और वो काफ़ी अजीब सी हरकतें कर रही हैं। अभी उसका ट्रीटमेंट अलग ही, अलग तरीके से चलने लगा। अभी क्या बताऊँ मैं आपको, वो देख के मुझे बड़ा, सुन के बड़ा अजीब लग रहा है। तो मैं सोची ये टॉपिक पे वीडियो बनाती हूँ मैं, ताकि उनको थोड़ा सा सपोर्ट मिले। और मैं हर चीज़ में पार्टिसिपेट करती थी और ऐसा नहीं है कि टाइम पास करने के लिए, अच्छे से लिए और अच्छे से मुझे कभी फर्स्ट या सेकंड प्राइज़ मिलता ही मिलता था हर चीज़ में, मतलब आगे रहना। और इससे मुझे ये फ़ायदा हुआ कि ट्रीटमेंट तो लेती थी बट खुद को बिजी रखती थी और खुद के लिए थोड़ा सा इस सिचुएशन हैंडल करना मेरे लिए ईजी हो गया था। और इतना अच्छा हुआ था कि मतलब मुझे यूनिट के तरफ से जो आर्मी का होता है ना आवा, आवा सेंटर होता है, आवा एक संस्था है, मुझे मुझे वहाँ से आवा अवार्ड मिला था, एक्सीलेंट अवार्ड मिला था। 120 लेडीज़ में मुझे चुना गया था। इतना खुद को बिजी रखती थी। और फिर ये टाइम निकल गया और फिर आ, मेरे लाइफ में आया आर्यन 2019 में। तो हिम्मत था, भगवान ने सुना और उम्मीद करती हूँ कि भगवान सबकी सुने और माता रानी सबकी गोद भरे, क्योंकि ये हर औरत का सपना होता है, हर औरत का अरमान होता है, हर औरत इसी से कंप्लीट होती है। और ना ये ना हो तो पता नहीं किस किस से क्या क्या सुनना पड़ता है। मैंने भी कुछ कभी-कभी महसूस किया है इस चीज़ को, इस सिचुएशन को, बट इतना नहीं, भगवान की जी की बहुत बड़ी कृपा मानूंगी इस चीज़ के लिए। बट कभी-कभी मैंने भी कभी-कभी कहीं-कहीं महसूस किया है इस सिचुएशन को। बट मेरी फ्रेंड इतनी अच्छी फ्रेंड मिली, इतना सपोर्ट करने वाली फ्रेंड, पड़ोसी मिले कि क्या बताऊं मैं आपसे। और भगवान करे सबको ऐसा सपोर्ट करने वाला परिवार, फ्रेंड और पड़ोसी मिले ताकि आपकी ये परेशानी कम हो और इस परेशानी कम ना, ये परेशानी दूर हो और माता रानी सबकी गोद भरे। बस यही माता रानी से मतलब प्रार्थना है। और ये बस यही भगवान जी से क्या बताऊं मैं, भगवान ने जैसे मुझे दिया वैसे सबको दे और सबको हिम्मत दे। अगर परेशानी देते हैं ना तो सबको हिम्मत दे। और किसी को किसी बात का इस वीडियो में बुरा लगा होगा तो सॉरी, माफ़ी चाहूँगी, but thank you so much देखने के लिए।